Hello students, I am Gurvinder Kaur, senior faculty abhimanu IAS। और आज हम यहाँ पे स्टूडेंट्स बात करने वाले हैं पीसीएस से रिलेटेड, हमारा जो Punjab Civil Services है उसी से रिलेटेड। नोटिफिकेशन यहाँ पे स्टूडेंट कभी भी आ सकती है because last time जो एग्जाम हुआ था वो 2021 में हुआ था, तो नाउ इट्स 2023 और उसका भी बिल्कुल लास्ट आ गया। तो स्टूडेंट्स नोटिफिकेशन यहाँ पे बहुत जल्दी आने वाली है, ओके। तो दैट्स वाई स्टूडेंट्स हम यहाँ पे you know कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजीज के बारे में, राइट, सिलेबस के बारे में, स्टूडेंट्स के बहुत सारे डाउट्स के बारे में, राइट, उनके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है, लेट्स सी, आज जो है स्टूडेंट्स वो हम समझेंगे सिलेबस। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन यही होगा मैम से, मेरे से कि मैम सिलेबस क्यों समझना है, अब बस क्यों समझना है हमें, है ना, सबको पता ही होता है, राइट। बट नहीं स्टूडेंट, I know कि आपको सिलेबस पता होगा, I know आपको सिलेबस के बारे में ज़रूर पता होगा, बट कुछ चीज़ें होती हैं स्टूडेंट की सिलेबस की क्या इंपॉर्टेंस है उसको समझना चाहिए। इस बात पे you know इस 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 मुद्दे पे मुझे बात करनी है आप, राइट। ये तो सबको ही पता है कि प्रीलिम्स है मेन, राइट, बट वो क्या चीज़ है, क्या अप्रोच होनी चाहिए, सिलेबस हमें क्यों समझना चाहिए, ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़। क्लियर स्टूडेंट, सिलेबस इसलिए समझना इम्पॉर्टेंट है क्योंकि किसी भी एग्जाम को समझने के लिए दो ही तरीके हैं हमारे पास, जो हमारे पास source of information, that is first one is your syllabus and second one is your PYQ, right. PYQ की इम्पोर्टेंस क्या होती है ये मैंने आपको पहले ही बता रखा है। अभी फ़िलहाल मुझे आपको ये समझाना है कि सिलेबस समझना क्यों इम्पोर्टेंट है। क्लियर, सिलेबस तो आप कहीं से भी देख लोगे, नेट से डाउनलोड कर लेना आप, ठीक है, abhimanu IAS की साइट पे जाना, वहाँ से डाउनलोड कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, तो आप पढ़ भी लेना। मेन मुद्दे की यहाँ पे हम बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इम्पोर्टेंस ऑफ सिलेबस क्या है, सी here student, ये एक टाइप का मिरर है student. Syllabus is the mirror of your examination. Why I am saying this? Because यही जो है, यही आपके you know आपके जो आपका जो एग्जाम है उसमें ये मिरर की तरह एक्ट करता है कि हाँ जी आपको साफ साफ देखना देख दिख रहा है इसमें कि हाँ जी एग्जाम से रिलेटेड मुझे क्या पढ़ना है, राइट, टॉपिक डिफाइंड है। और सबसे इम्पॉर्टेंट मैं आपको एक बात बताऊं इसके बारे में, पीसीएस के बारे में, I really appreciate their efforts. इसमें सिलेबस बहुत अच्छे से मेंशन है, बड़े अच्छे से उन्होंने एक एक टॉपिक को लिखा हुआ है, ढंग से लिखा हुआ है, राइट। हालांकि this should be act act as a reference, क्वेश्चन आपको कहीं से भी आ सकते हैं, बट हाँ एक उन्होंने मोटा मोटा आइडिया ज़रूर देख दे रखा आपको, रफली आइडिया ज़रूर दे रखा, वो भी डिटेल फॉर्म में कि हाँ जी Prelims को आपको आपको यहाँ से पूछा जाएगा, मेंस का आपका ये सिलेबस, ठीक है। अच्छा, कई बच्चे मेरे से पूछने लग जाएंगे कि मैम Prelims में तो इतना ज़्यादा डिफाइंड है ही नहीं सिलेबस, ठीक है, तो फिर कहीं और से डाउनलोड करें क्या? अरे नहीं स्टूडेंट, ऐसा नहीं है। जो Prelims का है, ठीक है, उसमें उन्होंने टॉपिक दे रखे हैं, बट अगर आप मेंस का सिलेबस ध्यान से देखो उसमें उन्होंने डिटेल्ड में दिया, डिटेल में टॉपिक जो है थोड़े बता रखे, ठीक है स्टूडेंट। तो जब भी आप सिलेबस को देखो तो आप सिर्फ Prelims का सिलेबस मत देखो कि आप सिर्फ Prelims के लिए पढ़ रहे हो तो Prelims के बारे में आपने you know आपने सिर्फ Prelims का सिलेबस नहीं, आप मेंस का भी देखो, राइट स्टूडेंट। आज भी आज ही मेरी सर से एक बात भी हो रही थी कि मैम Prelims और मेंस में ना स्टूडेंट बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होते हैं, उनको लगता है कि Prelims की तैयारी बिल्कुल अलग होती होगी मेंस से मेंस की। कई बच्चे मेरे पास आते हैं और वो ये बोलते हैं कि मैम मेंस की तैयारी पहले करनी चाहिए या Prelims की पहले करनी चाहिए। कई बच्चे तो यहाँ तक पूछ लेते हैं मेरे से कि मैम इंटरव्यू की तैयारी साथ साथ कर लें क्या? तो सी here student, जो आपका मेन पर्पस होना चाहिए ना स्टूडेंट, वो होना चाहिए understanding the topic, understanding your topics. जो भी सिलेबस के अंदर टॉपिक मेंशन्स हैं स्टूडेंट, उनको आपको बहुत ही थॉरोली आपको उसको पढ़ना है। और जब आप किसी टॉपिक को थॉरोली पढ़ते हो स्टूडेंट, तब स्टूडेंट आपको समझ में आता है कि हाँ जी इसमें फैक्ट क्या चीज़ है, फैक्ट फैक्ट वाइज मुझे कैसे याद करना है इसको, है ना, जो आपको Prelims में you know clear करने में हेल्प करेगा। और जो उसके डीप एनालिसिस है, पहले नंबर पे मैंने बोला फैक्चुअल इंफॉर्मेशन और फिर मैंने आपसे बोला डीप एनालिसिस, डेप्थ में जाके, डेप्थ में जाके कैसे बात करनी। तो जब आप एक टॉपिक की वेल अंडरस्टैंडिंग करते हो, टॉपिक को आप समझते हो, फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने डीएनए पढ़ा, मैं अपने टॉपिक की बात करती हूँ, जैसे I am the faculty of science and technology, let's talk about जैसे कि डीएनए। सी here student, अगर आप Prelims का सिलेबस देखो तो उसमें उसने बेसिक साइंस के बारे में बात की है कि हाँ जी आपको बेसिक साइंस की नॉलेज होनी चाहिए, बायोलॉजी की, केमिस्ट्री की, फिजिक्स की, राइट। सेम चीज उसने फिर मेंस के अंदर उसने क्या किया है, एडवांस साइंस टॉपिक्स के बारे में बात की है, जैसे कि बायोटेक्नोलॉजी हो गया, space technology, nano technology, robotics, communication, information, इसके ऊपर उसने बात की। तो सी here student, अब जो डीएनए है, ये दोनों पार्ट में अब कवर होता है। आपका Prelims में भी होगा, उसमें आपको पता होना चाहिए कि हाँ जी डीएनए क्या क्या चीज़ है, डिस्कवरी की, राइट, डीएनए से रिलेटेड पहला मॉडल किस किया, राइट, डीएनए की क्या फुल फॉर्म है, कहाँ पे लाई करता है, ये जितने भी फैक्चुअल हैं ये आपको पता होने चाहिए। अच्छा, रही बात अगर मैं बात करूं कि मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू, तो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टूडेंट जो डीएनए से रिलेटेड जितनी भी हमारी एडवांस टेक्नोलॉजीज है, चाहे फिर वो डीएनए रेप्लिकेशन है, म्यूटेशन है, राइट, डीएनए के अंदर किस तरीके से हम चेंज कर सकते हैं, राइट, जीन्स किस तरीके से हम वहाँ पे चेंज कर सकते हैं, ऑल्टर कर सकते हैं, राइट, कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज हैं इन्वॉल्व हैं उसके अंदर, उनके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं, किस तरीके से हम डीएनए को मैनिपुलेट करके को चेंज करके जो भी हमारी जेनेटिकल डिजीज़ होती है उनको हम किस तरीके से क्योर कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आप समझते हो मेंस के अंदर, है ना, मेंस में दे रखा है वो। But student try to understand my point, that is कि आपको आपको स्टूडेंट ऐसा नहीं है कि डीएनए के बारे में सिर्फ जब आप Prelims पढ़ रहे हो तब आप उसके लिए एक अलग से पढ़ रहे हो, फिर जब आप मेंस पे आए तब आपने डीएनए के बारे में अलग से पढ़ा। नहीं स्टूडेंट, आपका पर्पस होना चाहिए कि मुझे एक डीएनए का टॉपिक है, डीएनए जैसे मान लो फॉर एग्जांपल एक टॉपिक है जो एडवांस में बायोटेक्नोलॉजी में कवर होता है और जनरल साइंस में आपका Prelims की जो जनरल साइंस है उसमें आपका बेसिक बायोलॉजी में कवर होता है। आपका पर्पस होना चाहिए इस टॉपिक की एक डीप अंडरस्टैंडिंग। फॉर एग्जाम्पल चाहे मैं आपसे Prelims में पूछूं डीएनए के बारे में या फिर मैं मेंस में आपको डीएनए से रिलेटेड कोई कोई भी क्वेश्चन पुट करूं, तो आपका टॉपिक इस तरीके से रेडी होना चाहिए स्टूडेंट कि आप दोनों ही Prelims में भी एज वेल एज मेंस में भी आप दोनों ही तरीके से कंफर्टेबल के साथ, कंफर्टेबल जोन में जाके आप आराम से उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं। फिर चाहे मेंस में आपको लिखना है, चाहे फिर आपको Prelims क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना। क्लियर है यहाँ पे बात आपको? तो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या है, आपको जो है वो प्रिपेयर करना है उस टॉपिक को, ठीक है, उसके फैक्ट को प्लस उसकी डेप्थ एनालिसिस, फैक्ट प्लस उसकी डीप एनालिसिस। तो अब यहाँ पे स्टूडेंट आपका बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए, मुझे Prelims की तैयारी पहले करनी है या मेंस का सिलेबस पहले पढ़ना है या Prelims का पहले पढ़ना है, नहीं, आप उसको थॉरोली पढ़िए, सिलेबस को बार बार पढ़ो, ठीक है, बार बार पढ़ो सो that आप उस सिलेबस की you know आपको एक वेल अंडरस्टैंडिंग हो जाए, है ना? आप ज़्यादा ना पढ़ जाओ, पता चले अब डीएनए के साथ साथ पूरी एमएससी की पता नहीं क्या क्या पढ़ लिया आपने, नहीं वो भी नहीं।
जनरल एक नॉलेज रखनी है आपको। तो this is the way to prepare your prelims as well as your mains. Clear है स्टूडेंट? तो प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये बात समझ में आई, ठीक है। ये आज मुद्दा मैंने क्यों उठाया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं ना उसको वो बहुत यू नो कंफ्यूज रहते हैं कि मैम सिलेबस को लेकर क्या करें, सिलेबस को लेकर क्या करें, Prelims का पहले कर लें या मेंस का पहले करें, मेंस का पहले कर लें या Prelims का कर लें। तो नहीं स्टूडेंट, आपको दोनों चीज़ों को साइमल्टेनियसली लेके चलना है और आपको फोकस करना है स्टूडेंट टॉपिक्स के ऊपर। ये टॉपिक्स की आपको टॉपिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, ठीक है। फिर चाहे वो Prelims में आए चाहे फिर वो मेंस में आए, ठीक है, बस आप उसको अटेम्प्ट कर दो और सही से अटेम्प्ट करो। Prelims में अगर चार ऑप्शन आया तो आप एलिमिनेट करके करेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करो, और अगर मेंस में आपको रिटर्न फॉर्म में आया तो आप उसको लिख दो। आई होप कि आपको ये चीज़ें क्लियर होगी होंगी कि हाँ जी जो मैम ने कहा उसका क्या मतलब, ठीक है। तो you know that exam pattern भी हमारा ऐसा ही है, पहले Prelims होता है, फिर हमारा मेंस है और उसके बाद आपका पर्सनैलिटी टेस्ट, इट आपका इंटरव्यू। इसकी टेंशन आप मेरे को छोड़ दो, मेरे पे छोड़ दो, बस आप इन दोनों की आपको टेंशन, ठीक है जी। तो Prelims में आपके दो पेपर होते हैं स्टूडेंट, जनरल स्टडी पेपर वन इसमें आपका 200 मार्क्स का होता है और एक आपका सी सेट का पेपर। पंजाब पीसीएस में सेट क्वालिफाइंग नहीं है, राइट। आपका क्या होता है उसमें मार्क्स ऐड होते हैं आपके general study. Overall cut off जो है स्टूडेंट वो आपकी आउट ऑफ 400, ठीक है जी। आई होप कि आपको ये बात क्लियर होगी होगी, ठीक है। और आज के बाद जो है वो अपने माइंड में बिल्कुल डाउट नहीं रखना, Prelims करें मेंस करें या पहले मेंस कर लें या Prelims कर दें। टॉपिक्स की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, के बारे में लिखना भी आना चाहिए आपको और फैक्ट भी पता होनी चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैं एक और बड़ी यहाँ पे आपके साथ एक अनाउंसमेंट शेयर करने वाली हूँ, that is related to our Punjab PCS batch. Punjab PCS का बैच जो है वो शुरू होने जा रहा है स्टूडेंट हमारा, राइट। तो पंजाब पीसीएस का हमारा लाइव बैच में ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही मोड अवेलेबल हैं और इवन आपको लाइव क्लासेस भी मिलेंगी और रिकॉर्डेड भी मिलेंगी। तो प्लीज़ आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर भी अवेलेबल होगा, प्लस आपको उसका लिंक भी होगा। आप जो है दोनों लिंक पे क्लिक करके आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं स्टूडेंट्स। ओके, तो इसी के साथ मैं ये सेशन यहाँ पे ओवर कर रही हूँ। Thank you, thank you so.